Hello everyone, welcome back to my kitchen. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ओल की सब्ज़ी बनाने की रेसिपी, जिसे हम जिमीकंद भी बोलते हैं और स्पेशली ये दिवाली के दिन खाई जाती है। ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और स्पेशली दिवाली के दिन खाने की इसकी ज़्यादा मान्यता है। तो अगर आप भी दिवाली के दिन खाते हो तो आप एक बार इस तरीके से ये ओल की सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ओल यानी जिमीकंद ले लिया है। अब हम हाथों में थोड़ा सा सरसों का तेल लगा लेंगे, क्योंकि इसे काटने में हाथों में हल्की सी खुजली होने लगती है। तो ओल को हम अच्छे से छील लेंगे। इसके परत थोड़े मोटे होते हैं तो इसे अच्छे से मोटा छील लें और इसे अच्छे से छीलने के बाद इसे हम अच्छे से वॉश करेंगे, क्योंकि बहुत लोग को खाने में ये हल्की सी खुजली होने लगती है। लेकिन अगर आप इस तरीके से ये ओल की सब्ज़ी बनाते हैं तो बिल्कुल भी खुजली नहीं होगी, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी। तो यहाँ पे मैंने सारे ओल जो हैं उसे अच्छे से काट लिया है। इसे मैंने मीडियम शेप का रखा है, जैसे हम पनीर वगैरह की सब्ज़ी बनाते हैं तो उसे कट करते हैं। अब हम इसे दो से तीन पानी अच्छे से धो लेंगे। ध्यान रखें इसमें बिल्कुल भी मिट्टी नहीं हो। और इसे अच्छे से धो लेने के बाद इसमें हम एक चम्मच नमक और एक चम्मच नींबू का जूस डाल देंगे और इन सबको हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसे ढककर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो इस तरीके से अगर आप इसमें नींबू नमक लगा के छोड़ देंगे तो खा बनाने के बाद खाने में बिल्कुल भी गले में ये खुजली नहीं करेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 10 मिनट बाद इसमें थोड़ा सा पानी भी छूट गया है। अब हम इसे एक दो पानी और अच्छे से धो लेंगे और बस ये बनाने के लिए तैयार है। तो अब हम कुकर लेंगे और कुकर में एक चम्मच, एक बड़े चम्मच हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे और जो ओल है उसे हम अच्छे से गोल्डन होने तक हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसे हम हाई फ्लेम पर अच्छे से दोनों साइड से हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। और जब ये अच्छे से फ्राई हो जाए, जैसे हम पनीर वगैरह फ्राई करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही, बस इसे थोड़ा सा डार्क कलर का करना होता है। और यहाँ पे ये अच्छे से फ्राई हो चुका है तो अब हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। और इसे निकालने के बाद सेम बर्तन में हम इसे हम कुकर में ही बनाएंगे। तो सेम बर्तन में हम थोड़ा सा और तेल डालेंगे और इसमें कुछ खड़े गरम मसाले, एक चम्मच जीरा, दो सूखी लाल मिर्च और एक तेज़पत्ता डालेंगे। साथ ही हम थोड़ा सा हींग भी ऐड करेंगे। इसे थोड़ा सा एक दो सेकंड भुनने के बाद उसमें हम एक बड़े साइज़ का कटा हुआ प्याज ऐड कर देंगे। अब प्याज को हमें अच्छे से हल्का सा कलर चेंज होने तक भून लेना है। यहाँ पे हम इसे हल्का सा ढक के भुनेंगे ताकि जो प्याज है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो इस तरीके से जो प्याज है वो अच्छे से इसमें कलर आ गया है। तो अब हम इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। इसके बाद हम इसमें एक टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को मैंने हल्का सा ग्राइंड कर लिया है, एकदम पेस्ट नहीं बनाया है, बस हल्का सा दरदरा रखा है। साथ ही हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे।
तो यहाँ पे हम इसमें आधे चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधे चम्मच जीरा पाउडर और आधे चम्मच हम इसमें कोई भी चिकन मसाला या फिर मीट मसाला ऐड कर देंगे, उससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। साथ ही हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और इसे ढककर मसालों और टमाटर को अच्छे से भून लेंगे। एक दो बार इसे चलाते रहें और ढक के इसे अच्छे से भून लें। जब ये अच्छे से भुन जाए, जब साइड से ऑयल दिखने लगे, तब हम इसमें एक से डेढ़ कप पानी ऐड कर देंगे। पानी डालने के बाद इसे हम ढक देंगे और जब इसमें अच्छे से बॉयल आ जाएगा, जब ये अच्छे से उबल जाएगी, तब हम इसमें जो हमने फ्राई करके ओल को रखा था वो ऐड कर देंगे। साथ ही हम इसमें दो हरी मिर्च, आधे चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधे चम्मच आमचूर पाउडर और एक चम्मच हम इसमें कसूरी मेथी डालेंगे। साथ ही हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी ऐड कर देंगे। अब इन सबको मिक्स कर लेंगे और कुकर का लीड लगाकर इसे हम एक सीटी आने तक पका लेंगे। एक सीटी में ही ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाती है, इससे ज़्यादा इसमें सीटी नहीं लगाएं। इसमें आमचूर पाउडर डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसके खटास के कारण ये बहुत ज़्यादा चटपटी और टेस्टी बनती है। साथ ही जो खुजली की थोड़ी बहुत कसर रहेगी वो भी ख़त्म हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सीटी लगाने के बाद जो सब्जी है वो बन के तैयार हो चुकी है और देखने में ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लग रही है। अगर आप इस तरीके से ओल या jimikand ki sabji बनाते हैं तो आप दो की जगह चार रोटियाँ खा जाएंगे। आप इसे राइस, रोटी, पराठे किसी के भी साथ सर्व करें, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप भी एक बार इस तरीके से ओल की सब्ज़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.